Hi and hello, this is Ritesh, welcome back on RKM Pathshala. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके रेलवे के NTPC और Group D एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ में जो भी C G L, C H S L का एग्ज़ाम होना उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ आप देखिएगा ज़रूर पूरे वीडियो को। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष हाथी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? ठीक है, देखिए ऑप्शन दिया हुआ है जयपुर, श्रीगंगानगर, जोधपुर, अजमेर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपको जयपुर। ठीक है, इसका सही आंसर क्या है? जयपुर सही आंसर है। और इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल देख लेते हैं। हाथी महोत्सव प्रतिवर्ष जयपुर में मनाया जाता है। इसमें हाथियों को सजा धजा कर महोत्सव में लाया जाता है। ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। I hope आपको ये समझ में आया होगा क्वेश्चन। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। उसके बाद है दूसरा क्वेश्चन है, मे दम में फाई किस प्रदेश का त्यौहार है? ठीक है, फेस्टिवल से क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो देखिए ऑप्शन है आसाम, मेघालय, मणिपुर या केरल। तो इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर हो जाएगा आपको आसाम। ठीक है, इसका सही आंसर है आसाम। आसाम का कैपिटल है दिसपुर। यहाँ के मुख्यमंत्री है सर्बानंद सोनोवाल। देखिए कुछ नोट्स देख लेते हैं। अब मे दम में फाई असम के ताई अहोम जनजाति, ठीक है, ताई अहोम जनजाति, ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि आपसे पूछेगा ताई ताई अहोम जनजाति कहाँ का है, तो बताना असम का है। का त्यौहार है। ताई अहोम अपने पूर्वजों के लिए प्रसाद चढ़ाते हैं और पारंपरिक तरीके से भगवान को बलिदान देते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर आपको पता चल गया क्या होगा, आसाम होगा। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं क्या है। दूसरा क्वेश्चन है, गुरुमुखी, डोगरी और सिंधी लिपि की उत्पत्ति किस लिपि से हुई है? ठीक है, इसका जो सही आंसर होगा, देखिए ऑप्शन पहले देख लेते हैं। ऑप्शन है इसका ब्राह्मी लिपि, शारदा लिपि, टांकरी लिपि या फिर कुषाण लिपि। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपको क्या, शारदा लिपि। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ये वाला शारदा लिपि। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके रेलवे के एग्जाम में आने के पूरा चांसेस है गाइस। तो वीडियो को देखिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एजुत चान, एजुत चान पूरा कारम किस प्रदेश का सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार है? ठीक है, ऑप्शन देखिए केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। तो इसका सही आंसर देख लेते हैं क्या है, केरल इसका सही आंसर है। ठीक है, और केरल का अगर हम लोग देख, केरल का कैपिटल क्या है, तो तिरुवनंतपुरम यहाँ का कैपिटल है। ठीक है, अगर आपसे पूछेगा कि पेरियार नेशनल पार्क कहाँ पे है तो आपको बताना है केरल में है। ठीक है, चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बासव श्री पुरस्कार किस सरकार द्वारा दिया जाता है? तो ऑप्शन देखिए गुजरात, आंध्र प्रदेश और एक ऑप्शन है आपको यहाँ पर है, ये ऑप्शन है कर्नाटका। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा कर्नाटका। ठीक है, डिटेल देख लेते हैं इसका।
देखिए ये इसका सही आंसर है कर्नाटका। बासवश्री पुरस्कार कर्नाटक सरकार द्वारा दिया जाता है सामाजिक सुधार और सामाजिक परिवर्तन की दिशा में, ठीक है, योगदान के लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगर अब मान लीजिए ये देखा जाए तो गुजरात का कैपिटल क्या है? गांधीनगर। और आपको आंध्र प्रदेश का कैपिटल है अमरावती, महाराष्ट्र का कैपिटल है मुंबई, ठीक है गाइस। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? देखिए ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो आपको, इसका ऑप्शन है उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ सत्तर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपको उन्नीस सौ उनहत्तर, इसका सही आंसर है, ठीक है। और अब से पूछेगा कि इस साल आपको दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किससे मिला है, तो आपको बताना है अमिताभ बच्चन जी को, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, ठीक है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार शुरुआत कब हुआ था? उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। और गाइज आप कमेंट करके बताइए जो है नोबेल प्राइज़ जो दिया जाता है वो कौन सा वर्ष से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। और साथ में ये भी कमेंट कीजिए कि रविंद्रनाथ टैगोर जी को जो नोबेल पीस प्राइज़ मिला था, नोबेल लिटरेचर प्राइज़, वो गीतांजलि के लिए मिला था, ठीक है। आपको बताना है कौन से ईयर में मिला था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हर साल रमज़ान पिछली साल से डैश होता है। तो ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ग्यारह दिन पहले, ग्यारह दिन बाद, ग्यारह दिन बाद, ये सत्रह दिन पहले या सत्रह दिन बाद। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको ग्यारह दिन पहले, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जापानी कला इकेबाना किससे संबंधित है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पूछा गया है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में। तो इसका ऑप्शन देखिए क्या है, फूलों से सजावट, दीवार चित्रकला, मूर्तियाँ या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको क्या, फूलों से सजावट, ठीक है। इकेबाना जापानी कला है जो फूलों से सजावट से संबंधित है। अगर जापान के पूरे पूछेंगे तो जापान का कैपिटल क्या है, टोक्यो वहाँ का कैपिटल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एलिफेंटा की गुफाएं मुख्य रूप से किस वंश से संबंधित है? ठीक है, ऑप्शन है चालुक्य, चोल, चेर या राष्ट्रकूट। तो इसका जो सही आंसर है वो देख लेते हैं हम लोग। इसका सही आंसर हो जाएगा क्या, राष्ट्रकूट, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। और एलिफेंटा की गुफाएं राष्ट्रकूट वंश से संबंधित हैं। इन्हें उन्नीस सौ सतासी में यूनेस्को से यूनेस्को ने विश्व धरोहर को दर्जा दिया था, ठीक है, विश्व धरोहर का दर्जा दिया था। तो आपसे ये भी पूछता है 1987 में, याद रखिएगा। और आपसे अगर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हमारे भारत देश में यूनेस्को सिटी, ठीक है, वर्ल्ड हेरिटेज सिटी पहला कौन सा है, तो पहला देखिए अहमदाबाद है, और आपको बताना है दूसरा कौन सा है, ठीक है, दूसरा यूनेस्को सिटी कौन सा है ये आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? देखिए ऑप्शन है बेंगलुरु, मैसूर, मुंबई या फिर दिल्ली। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मैसूर, ठीक है। केंद्रीय भारतीय केंद्रीय भारतीय संस्थान, केंद्रीय भाषा भारतीय संस्थान, ठीक है, मैसूर में स्थित है, ये आपको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्राचीन भीमा प्राचीन भीमा देवी मंदिर किस प्रदेश में है? ऑप्शन देखिए पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश या फिर बिहार। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा हरियाणा, ठीक है। हरियाणा में यह है भीमा देवी मंदिर को उत्तर भारत का खजुराहो कहा जाता है। यह हरियाणा ज़िले के पंचकुला ज़िले में स्थित है, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये याद, याद रखिएगा। और साथ में आपको ये भी पता होना चाहिए गाइस, पंजाब का कैपिटल चंडीगढ़ चंडीगढ़ है और हरियाणा का कैपिटल भी चंडीगढ़ है, ठीक है। उत्तर प्रदेश का कैपिटल क्या है आपको? लखनऊ है। और बिहार का कैपिटल क्या है? पटना है। उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री पूछेगा तो बताना है आपको योगी आदित्यनाथ, और बिहार का मुख्यमंत्री पूछेगा तो आपको बताना है नीतीश कुमार। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो इस वीडियो में इतना ही क्वेश्चन था गाइस। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ बताइएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक पहुंचाइए। नेक्स्ट वीडियो में और भी क्वेश्चंस के साथ हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो thank you so much for watching this video.